Hello and welcome back to the channel वापस हम लोग आ चुके हैं car for sale simulator में आज हम लोग अपने showroom की जितनी भी rare car अभी तक मेरे पास कितनी car है मेरे को नहीं पता उनको count करने वाले उनमें जो भी काम कराना है वो हम लोग कराने वाले हम लोग उसको लेकर चल रहे यहां से और हम लोग कार मार्केट की तरफ से आगे चलो ठीक है कोई बात नहीं वैसे यहां पर आज कोई काम था नहीं अभी मेरे को bill पे करना है चार बज़े auction है बहुत सारे काम करने मेरे पास कितनी car है मेरे को आज पता चलने वाला है मैंने कुछ cars बीच में बेची भी है बट मुझे नहीं पता कि उसके अलावे मेरे पास कितनी बचुई है वो सब आज हम लोग लेखने वाला है पिलाले crown मार के आते हैं हम लोग check करके आ रहे हैं कि जो drag race है वहां पर हम लोग देखके आते हैं तो drag race हम लोग देखके आ रहे हैं और यहां पे न मुझे एक तो मिल रही है Audi R8 Audi R8 के साथ क्या हम इसका कर सकते हैं कार की बेट लगए कि नहीं बट फिर भी कर सकते हैं बेट लगा सकते हैं चलिए लगा कर देखते हैं Dodge Charger और Audi R8 All right तो हम लोग यहां पर पहुंच चुके हैं और दोनों गाड़िया हैं हम पतहीं आ रहे हैं चलने को इसको थोड़ा सा आके लेके चलते हैं फॉस्ट गेर डालना पड़ेगा यह गाड़ी ना कुछ जादा ही लाल नहीं लग रहे हैं इतनी लाल और कार्स को नहीं लगती है और कॉंट्रास ऐसा थगड़ा आ रहा है बिल्कुल ब्लेक एंड रेड का अरे यार मैं फीचे रहे गया क्या नाई हम लोग निकल जाएंगे आगे पता नहीं बट मैं निकल गया हूंए से आगे लेकिन मुझे लग रहे है कि उस गाड़ी में कुछ था नहीं शायद डॉट चार्जर भी देखरों कितने टक्कर वाली गाड़ और देखते कि कौन कौन सी रखनी चाहिए और कौन सी बेजनी चाहिए कुछ कार हैं जो मैं एक एक रख सकता हूं या तो फिर देखेंगे जिस आपस भी होगा पर पहले आज काउंट तो कर रहे कि अपने पास कितनी रेयर कार है उस बीच में अगर हमको और गाड़ी मिल ग अगरए काम कर दिया ना रेटत तो मुझे लगवार पाराया सबखें़ पहले कि मैं घाड़ी आर लगाने वाज हम दिर न बाहरं लगाने वालो हम उसके लिए आप पर आए वो हमारे यह और पास यह रिख बेटें की चल रहे हो और चल रहे हैं आप incl nP mo यह कोई जो काम बच रहें उसके बार और आ जहाद मुझे बन कोई कोई काम करा करा कर करें मैंने पहलोगो पिए एक आप पहले पहुंड काम नहीं करना होगा ये दो गाड़िया मुझे दिख रही है एक तो हमको यह वाली दिख रही डॉज वाइपर और हमको एक दिख रही निसान जेटिया तो इन दोनों को पहले प्रॉपर करा लेता है बट हाँ एक जो काम हमको सारी गाड़ियों में शायद कराना पड़ सकता ह है वह यह कि हमको अरो अपनी जो गाड़िया उनको रिपेर कराना पड़ सकता है तो हम लोग रिपार का रहें गये के आंगी क्या घटक रहेंगे बंगि क्याभ हगया जंक तो में को दुम्हें आप उनली बिल्कुल भी नहीं होँ अपे तो हम लोग पहले छे सब्र록 आठी यह मैंने पहले रेट देखे थे बहुत जादा थे अभी कम हो गई है और भी कोई गाड़ी देखो यह भी शायद इसमें काम कराना पड़ सकता है इसको भी मिलेको रिपैर में डालना है चलिए हम लोग इसको पूरी तरह के सारी गाड़ी को मैं रिपैर करके तैयार करने वाल यहां पर मैंने कुछ चीज अजीब सा कुछ नोटिस किया एक बार मिलेको दूसरी गाड़ी में भी चेक करना पड़ेगा यह गाड़ी में दो दो टायर लगे हुग है या फिर यह टायर कुछ अजीब सा नहीं है मतलब ऐसा टायर तो यार यह देखो जैसे ट्रक या बस मे पर दूसरी गाड़ी में भी चेक करना पड़ेगा पहले मैं इसको लगा रहा हूँ रिपेर पर एक बहुत अलमस्ट मुझे लग रहा है कि सारी कार्स को मिलेको रिपेर कराना पड़ेगा अब मेरेको इसके टायर देखने इसका भी है क्या समझ नहीं आर इसका बहुत ना टायर है हो सकता है कि यह वाले जो टायर है डबल डबल हो कुछ ऐसे सिस्टम क्योंकि गाड़ी का बहुत पुराना वाला टायर है कोई और लेट तो मैं यहां पर लगा रहा हूँ इसको अब हम लोग करते हैं इसको अपग्रेड तो पहले तो यहां पर जो भी सारी चीज़ यह बस ट्रक वाला टायर है यह कहां से लग रहा है इसमें क्यूंब फिट हो जा रहें जीब सा लग रहें चलिए हम लोग अभी यह लगा रहें तीने जार के हमको पड़ार नंबर प्लेट वगर भी चेंज कर लेते हैं नंबर प्लेट में तो खैर हमको कुछ करना नहीं है अब suspension I think suspension थोड़ा कराना पड़ेगा मेरेको हाँ पूरा ही डाउन कर दिया मैंने तो यार अभी भी ठीक लग रहा है तो अभी मैं कर रहा हूं गाड़ी मैं हापे paint बड़ पेंट करने से पहले हम लोग गाड़ी को थोड़ा धो लेते हैं ताकि clearly पता चल जाए कि हम लोग क सारा काम करा लिया चलने में थोड़ा जीब से क्यों लग लिए नहीं ठीक है ठीक है ठीक है कोई दिक्कत नहीं है तो मैंना इसको कहीं पर ground में गाड़ी करूंगा या फिर road में यहां पर भी हम लोग खड़ी कर सकते हैं बड़ दिक्कत यह है कि इसके पीछे से जो गाड़ लर्की गाड़ी दिख रहे होगी या ऐसा इंपूरी मटमेली का लर्की वो गाड़ी में हमको काम कराना होगा तो बहुत महनत लगने वाली है लेकिन उसके बाद जो reward मिलेगा ना तो इतने पैसे मिलने वाले इन गाड़ी को बेच के पैसे से भी जादा किसी चीज के लिए एकसाइटेड हूं मैं तो यार 4.50 होगे ही लो मैंने एक और वहाँ पर मिस कर दी आज की पहली ऑक्शन थी हमारी वैसे हो चलिए इसमें सारा काम कराना हमको पढ़ेगा चात्य सजा डॉलर का लग रहा है कुछ भी इतना पहेंगा लेकिन कराना तो हमको पढ़ेगा क्योंक मैं और एक बार ट्राइ करना चाहूंगा कोई और कलर करके इसमें कि वो कैसा लग रहा है दो लाग पच्छन जार का इस गाड़ी में सबसे महंगा समान जल डलता है और दो लाग पच्छन मजला मैंने इसमें धाई लाग से ज़्यादा का काम करा लिया अभी अभी 36 जार का तो कुछ टायर वायर डला ता कुछ तो डला था और दो लाग पताने 15,20,30,000 का इसमें पेंट लगा हुगा है एक और गाड़ी है आइधिंक यह तो धोई धोनी है मुझे एक बरना गाड़ी यह दो के देखता हूं मैं यह ब्लेक मैं ब्लेक कलर तो नहीं कर सकता है इस गा पता हूं नहीं बता सही कि मैं कोई आइडिया नहीं कुछ गाड़ीया मैं जीतता हूं और मैं खड़ी कर देता हूं पहले क्याता है क कम गाड़ी आ करा लेते हैं पेंट ऐसे एसे करके जितनी और गाड़ियां बचे हुई है उनको भी पहले तैयार कर लेता हूं रेडी कर लेता हूं उसके बाद हम लोग एक एक गाड़ी से सबके राउंड लगाएंगे इस गाड़ी में थोड़ा सा डेमेज था और पाथा खर्चा कितना है 94 24,000 डॉलर्स का इसको रिपैर करने का ये गाड़ी इतनी सबसे महेंगी गाड़ी है और इसलिए इसमें कुछ भी काम कराऊना तो बहुत ज़्यादा महेंगा पड़ रहे है अभी मुझे सारी गाड़ियां यहां पर लगानी काउंट कर सकूँ ताकि मैं बड़ उससे पहले मुझे ना ये देखना है कि एक मेरी गाड़ी ये क्या हो रहा है ये मुझे ऐसा लग रहा था ने कि कोई गाड़ी चल रही है ये ये हो रहा है इसको मिरे को रोकना पड़ेगा अब ठीक है चलिए अब ही ना मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद हम लोगोंने सारी की सारी जो लीक्ष चालिए चली इसको दो छोड़ते हैं एक गाड़ी है अब मुझे समझ नहीं में ब्लैक पेंट जहां तक मुझे याद है मैंने black paint भी कुछ गाड़ियों में करा रखा था एक सेगड यह वहाँ पर जा सकते हैं रिपैर करानी इसको रिपैर में डालते हैं और एक और जो गाड़ी थी blue वाली वह भी रिपैर में डालते हैं जो थोड़ी बहुत रिपैर वाली बच रही ना अब सब के सब तुक गई चलिया जो बी है जितनी बचुऊई कार से ने उनको मै रिपैर करा लेता हूं और यह नहीं यह नहीं है और यह उसके बाद हम लोग ना इनको काउंट करेंगे तो मैं रोड में ही सोच रहा हूं कि लगा लूँ इनको ताक्कि हम अराम से इसको फि चुका हूँ और अब मुझे असा लग रहे है कि शायद हम लोग ने सारी जो गाड़िया है उनमें जो भी काम करना था वो करा लिया मुझे यहां पर कोई गाड़ी तीन गाड़िया है जिन मैं एक बार बस चेक करना है कि क्या रिपेरिंग वाला काम बच रहा या फिर नहीं यह एकदम नई नवेली है और यह इसमें थोड़ा सा काम है और उसके बाद यह वाली गाड़ी इसको भी देख लेते हैं इसमें भी थोड़ा सा काम है तो हम लोगों इसको लेके ही चल रहे हैं इन दोनों को रिपैर में डाल लेते हैं उसके बाद यह एक काम करते हैं पहले ड जाद अतर गाड़ियां डेमेज थी यहां पर यहां पर यहांपर भी मुझे कोई भी गाड़ियां दिख रहे हैं ऐसा गैसे अच्छा नी अब जाके दिख गई है अब हम लेकर चल रहे हैं इसको सीधा रिपैर सेंटर में आरे यार इसमें ठुग गई है मुझे लगा कि यह damage हो गया बट कोई बात नहीं हमको वैसे रिपैर करा नहीं थी ठीक है चलिए लेके चल रहे हैं बहुत सारी गाड़ियां कोई आइडिया ने लग पा रहा है अभी भी मुझे कि इतनी कार्स है यह सही बाने खड़ी करी है क्या यह फिर एक काम करते हैं इसको यहां से हम लोग चलिए लास्ट की दो कार्स है इनको रिपैर करते हैं और फिर जाके माप से मिलता हूँ ओके तो अब ना मुझे यह सोच रहा है कि मुझे सारे की सारे गाड़ियां लगा नहीं कहां पर ताकि मैं इनको काउंट यह क्या हो रहा है यह वापस से हो रहा है इस गाड़ी में चलिए अब ठीक है तो यहां पे ना पहले तो मैं यह वाली गाड़ी को यहां से हटा लेता हूँ अपनी डॉच चार्जर को इसको हम लोग डालते हैं अंदर शोरूम के यहां पर मैं ने इसको रख लिया और अब जो बांकी अपनी cars है ना उनको मैं लगाता हूँ यहाँ पर ठीक है तो पहले यह हटा लेते मुर्ग पता है गार यहाँ आएंगी तो problem create होने वाली तो ना एक काम मुझे यह करना है कि सबसे सस्ती कौनसी गाड़ी है I think यह है सबसे सस्ती तो इनको मैं आगे लगाओ या फिर इनको पीछे लगाओ देखना पड़ेगा थोड़ा से सोचना पड़ेगा हमको मैं सोच रहा हूँ कि इसको ना मैं लगा दूँ ऐसे सेंटर में आगे सबसे पहले इनको खड़ी करते हैं उसके बाद देखेंगे एक एक करके खड़ी करते हैं एक लाइन में ताक कि हम काउंट कर पाएं कि कौनसी वाली गाड़ी अपने पास कितनी है अब यह भी तो आएंगे बीच में यार ग्राउंड में खड़ी करनी पड़ेगी क्या मुझे ग्राउंड मनी मैं चाहरा हूँ कि इनको मैं यहीं पर खड़ी करूँ या फिर ग्राउंड में खड़ी करें ए हाँ मुझे लग रहा है कि यह बहुत सही रहे है कि वहाँ पर ना मिक्स हो जाएंगी गाड़ियां अगर वह रोड में सड़क चलते जो लोगों के गाड़िया आएंगे ना उनके साथ मेरी वाली गाड़ी मिक्स हो जाएगी तो फिर अजीब सा दिखेगा हो और ट्राफिक ज होने को आएगी पेंट होने को आएगी तो बहुत दिक्केत होने वाली है मिरे को लग रहा है कि माज़ए अपने पास ने बहुत कम है आई होप कि ये दिखने की अच्छी लगे मैं चहा तो रहूँ कि अ और फाइनली मैंने जो सारी की सारी कार्ज अन्हें उनको लगा लिया, प्रॉपर तरीके से, वैसे मैंने कांट भी कर लिया, बट अब मैं आपको दिखाने वालो हूं, अपने कलेक्शन सिर्फ और सिर्फ रेर कार्ज का, एक बार हम लोग इससे पहले कलेक्शन किया था, वो अभी तोड़े मेरं रिवील होने वाला है मेरा जो कार का कलेक्शन आपको दिखने वाला है मैं कांफी टाइम से आप सारे हमारी कार्ज उब ऊपर चलते हम लोग गाड़ी के, यह आपकोland चढ़ भी पाँगा, ऐखन Watch यह एक काम करते हम लोग न आप गाड़ी में चलते हैं और हम लोग यह वाला ऐसे करें यह देखो तो यह सारी हमारी कारроде था है अलग अलग खलर की हर टाइप कि आप आपको जीए सब्से पहली कार है और माजडा ही आई थी रेयर कार में इनको जब मैं repair करा रहा हूँ और जब मैं इसमें कुछ काम कर रहा हूँ यहाँ पर लगाने में मेरी हालत खराब होगी थी एक पर गाड़ी से उतरते हैं सबसे पहली कार हमारे पास सबसे जो कम है Mazda RX-7 इसका नाम था जो भी था पर दमज सबसे प्रशा हैं सबसे पहली जब पता भी नीता इस प्रह间 नाम थो हो वैरे पास यह थी आप लोगे डीक्रव निकार क。 बताए कि इसको मिजा डेचने रेयर कार है हमारे पास चार है उसके बाद यह.ए आपास यह घौनों बाद वाली रेर कार ठीक है तो यह हमारे पास कार है और एक-एक हम लोग हर टाइप की कार को सेल कर चुके हैं मतलब सोच लो तो टोटल अगर इसको कर लो 34 के अराउंड शायद ये कार से हो रही है 34 रेर कार है हमारे पास एक बार फटा बड़ से आगे बीचे चेक कर लेता हूँ कि क्या कहीं मैंने कोई गारी चिपा के तो नहीं रखी हुई है मतलब 34 रेर कार मैंने जब स्टार्टिंग में रेर कार को कलेक्ट करना स्टार्ट भी किया था तो मैं बोलता थे कि मिरे पास मैं 10 करके दिखाऊंगा और उस टाइम पर 10 करना बहुत मुश्कुल था लेकिन एक काम असान पता कब से हुआ जब से हमको ड्रेग रेस में कार मिलने लगी तो अपसे क्योंकि मुझे बहुत कमी कार्स हैं जो मेरे को वहाँ पर मिली हुई है यानि कि auction house में मिली हुए उसके अलावा सारी के सारी जो cars है वो हमको मिली है drag race करके और drag race से इतने सारी गाड़िया हम लोगों ने जीती है ना मैंने दो गाड़िया हम लोगों ने drag race में हारी भी है दो की दो mazda है और इसलिए mazda मेरे पास कम भी है माजड़ा हमको ज्यादा मिली भी नहीं race में माजड़ा के साथ हम लोग दो बार race हा रहे है शायद दो या तीन बार पता नहीं कितनी बार तो mazda को छोड़ दो उसके अलाव बाकि सारी cars मतलब यार देखो इतना बड़ा collection यह है अब अगर हम लोग इसको बेचेंगे तो कितने का यह होगा आप लोग मेरे को comment करके बताना और हाँ आप लोग मेरे को ये भी बताना कि क्या मेरे को इन में से एक एक गाड़ी सारी रखनी चाहिए या फिर सारे का सारा सामान बेच दू फिलाल इसी के साथ आज का एपिसोड खतम करते हैं मिलते हैं आप सभी लोगों से नेक्स्ट एपिसोड में तब तक के लिए बाई